नमस्ते traders, आप सभी का एक और नई वीडियो में स्वागत है। traders चलिए देख लेते हैं आज के दिन में मार्केट ने किस हिसाब से कामकाज किया, मैंने किस किस जगह पर ट्रेडिंग की थी और फिर उसका क्या रिजल्ट निकला और साथ ही में हमारे सीखने लायक बातें क्या थी। traders वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगता है और कंटेंट पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर सकते हैं। धन्यवाद। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ आप देखोगे कल के रेंज, कल के दिन में आपको पंद्रह मिनट में पहले एक्सप्लेन करता हूँ। पंद्रह मिनट में आप देखो कल मार्केट काफ़ी ज़्यादा गैप अप ओपन हुआ था। गैप अप ओपन होने के बाद मार्केट एक रेंज में यहाँ पर कल पूरे दिन ट्रेडिंग किया था। रेंज बाउंड एक मार्केट था और आज मार्केट की ओपनिंग हमें एक रेंज में ही देखने को मिलती है। और आप देखोगे रेंज में ओपनिंग के बाद मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो गया था। इस, इस जोन में बहुत ज़्यादा मार्केट वॉलेटाइल हो गया था, इसीलिए मैंने ये पोस्ट डाला था। जनरली ऐसा होता भी है, जब मार्केट प्रीवियस डे रेंज में ओपन होता है और फिर उसी रेंज में कंटिन्यू करने की कोशिश करता है तो मार्केट अक्सर साइडवेज टू वॉलेटाइल ही रहता है। तो इस समय पहले मार्केट को सेटल डाउन हो देने, मतलब सेटल डाउन होने देना चाहिए, उसके बाद हम इस रेंज में किसी भी टाइप ट्रेड ले सकते हैं। लेकिन सेटल डाउन होने से पहले अगर हम एंट्री करने की कोशिश करते हैं ना तो ऐसे एक वॉलेटाइल मूवमेंट देखने को मिलता है। इसमें कॉल या पुट दोनों साइड के स्टॉप लॉस हिट हो सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए traders, मैंने कुछ नहीं किया, यहाँ पर स्टार्टिंग मार्केट ऊपर नीचे जा रहा था और जब मेरा ध्यान इस मार्केट ने तब कैच किया जब यहाँ पर नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देखने को मिल रहा था। देखिए जब भी रेंज का ब्रेकडाउन होता है तो हमें दोनों साइड अच्छा मूवमेंट देखने को मिलता है, पर यहाँ पर हमें ये सतर्क रहना चाहिए कि ये रेंज के दोनों एक्सट्रीम एंड्स होते हैं। यहाँ पे ये अपर साइड में जो एंड है और यहाँ पर ये जो लोअर साइड में एंड है, दोनों को हम ट्रैप जोन्स कहते हैं, यानी दोनों साइड मार्केट में ट्रैपिंग हो सकती है। अब देखिए मैं आपको कुछ एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पर मान लीजिए ये रेंज बना, क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ है। पहली पॉसिबिलिटी ये होता है कि मार्केट ऊपर वाले लोगों को ट्रैप करके नीचे की तरफ एक सक्सेसफुल ब्रेकआउट दे दे। दूसरी प्रोबेबिलिटी क्या है, मार्केट यहाँ पर नीचे वाले को सब्सक्राइब, नीचे वाले को यहाँ पर ट्रैप करके ऊपर सक्सेसफुल ब्रेकआउट दे दे। और तीसरी प्रोबेबिलिटी सबसे ख़राब होती है ट्रेडर के लिए, वो ये है कि मार्केट दोनों तरफ ट्रैपिंग्स करता है और मार्केट कहीं जाता नहीं, वैसे रेंज थोड़ी वाइड हो जाती है, रेंज थोड़ी बड़ी हो जाती है, बट मार्केट वहीं रह जाता है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके वाला सिनेरियो बनता हुआ हमें दिख रहा था जब मार्केट ट्रैप करके ऊपर गया। पर यहाँ पर हम डायरेक्ट एंट्री नहीं ले सकते, हमें थोड़ा वेट करना पड़ेगा। traders आज मेरे साथ पता है क्या हुआ कि मतलब आज मेरे साथ मैं यहाँ पर कहीं मैंने कॉल साइड की एंट्री बनाई थी। देखिए हैमर बना, हैमर के बाद एक कैंडल सस्टेन किया और फिर जब इसकी हाई ब्रेक होने लगा तो मैंने यहाँ पर कॉल साइड के लिए एंट्री बनाई थी, बट अनफॉर्चुनेटली मैंने यहाँ पर पुट बाई कर लिया था। तो मुझे रियलाइज़ जल्दी हो गया, मतलब देखिए मार्केट उसका इतना ऊपर गया, मेरी किस्मत अच्छी है, मैं चाह मैं पीएनएल देख रहा था तो मुझे इसी लेवल के आसपास रियलाइज़ हो गया, तो मैंने वहाँ पर अपना पोजीशन को काट दिया पुट साइड वाली। बहुत ज़्यादा मिनिमल लॉस हुआ वहाँ पर, इसलिए मैंने आप लोग को वहाँ को सेंड नहीं किया, वरना मैं ये वाला भी सेंड करने वाला था, पर फिर मैं बोला मैं आपको सेंड करता तो ऑर्डर बुक में मैं आपको क्या दिखाता, आप लोग सोचते कि ये पुट बाई कर लिया फंस गया तो अब ऐसी बातें कर रहा है, तो इसलिए मैंने वो शेयर नहीं किया। अब फिर मैं वेट कर रहा था कि सेकेंड अपॉर्चुनिटी का, देखिए फर्स्ट अपॉर्चुनिटी कॉल साइड में मुझे यहाँ मिली, तो फिर उसके बाद मैं सेकंड अपॉर्चुनिटी का वेट कर रहा था और लकीली ज़्यादा पॉइंट नहीं, यहाँ पर ही मार्केट ने फिर से एक कंसोलिडेशन दिखाया। देखिए मार्केट ऊपर आया है, यहाँ पर लोगों को ट्रैप करके आया, तो जब मार्केट ट्रैप करके ऊपर की तरफ बढ़ता है तो Most of the time generally जो इसका टारगेट होता है वो ये जोन होता है, इस जोन के आसपास उसका टारगेट होता है। तो फिर यहाँ पर एक रेड कैंडल बनी, ग्रीन रेड, आप देखो एक इनसाइड जैसी कैंडल बनी और इनसाइड से भी ज़्यादा ज़रूरी है मार्केट इस जोन में रुका और मार्केट रुकने के बाद जब फिर मार्केट ने इस जोन को ब्रेक किया तो मैंने यहाँ पर एंट्री बनाई है। दोस्तों अगर आप नए हैं तो आप हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मैं अपना ऑर्डर बुक और लर्निंग चार्ट बाकी सारी चीज़ें शेयर करते रहता हूँ लाइव मार्केट में। तो यहाँ पर आप देखो, यहाँ के बाद जब ब्रेकआउट है तो मैंने यहाँ पर एंट्री ली। रीज़न साफ था, मार्केट यहाँ से ट्रैप करके आ रहा है। कल की जो ये ट्रेंड लाइन थी इसका भी ब्रेकआउट हो चुका है। देखिए यहाँ पे कॉन्फिडेंस हंड्रेड परसेंट वाला कॉन्फिडेंस जोन नहीं था। ये क्यों नहीं था? क्योंकि अभी भी मार्केट कल के रेंज में था। तो ऐसी कई बार मैंने देखा है यहाँ का ही मार्केट ऊपर जाने की कोशिश करता है, वह फिर नीचे की तरफ फेंक दिया जाता है, क्योंकि मार्केट कल के रेंज में है तो किसी भी टाइम सेलर एक्टिवेट हो सकते हैं। पर लकीली आज मूवमेंट यहाँ पर अच्छा आया और मैंने कुछ क्वांटिटी अपनी यहाँ पे निकाली थी और कुछ मतलब मिनिमम क्वांटिटी होल्ड करके थोड़ी और ऊपर तक मैं लेके गया। तो अच्छा खासा मूवमेंट मॉर्निंग में कैप्चर हो चुका था। उसके बाद देखिए क्या होता है, मॉर्निंग मार्केट एक डिप लेता है, ये डिप के आसपास थोड़ा यहाँ जो ये था रिटेस्ट करने की कोशिश करता, तो यहाँ पर मेरी एक स्ट्रैटेजी है वन मिनट की स्कैल्पिंग स्ट्रैटेजी, उसके बेसिस पे मैंने एक और ट्रेड यहाँ पर लिया था। अब उसके बाद देखिए जो आज का पूरा गेम है ना वो उसके इसके बाद समझ में आता है। यानी अब तक मार्केट बहुत अच्छा था, मार्केट ने बहुत लोगों को पैसा दिया, पर फिर अब इस जोन में मार्केट सबके पैसे लेने की तैयारी कर रहा था। अब देखो आप इतना मूवमेंट के बाद मार्केट साइडवेज हो गया, ये कोई मतलब ऐसे चौंकने वाली बात नहीं है। देखिए कभी-कभी कैसे ट्रेंडिंग मूव्स देखने को मिलते हैं ऐसे जो दिन भर ट्रेंड करते रहते हैं, और कभी-कभी क्या होता है मार्केट यहाँ से ऊपर जाता है, होल्ड करता है और फिर सेकंड हाफ में ऊपर की तरफ बढ़ता है, और थर्ड टाइम क्या होता है, ऐसा भी होता है ऊपर गया, होल्ड किया, फिर नीचे की तरफ मूवमेंट कर दिया। और कभी-कभी ऐसा होता है कि यहाँ पर पूरे दिन ही होल्ड करके मार्केट रुका रहा। यानी कहने का मतलब ये है कि इंट्राडे में भी मार्केट ट्रेंडिंग के बाद फिर साइडवेज और फिर ट्रेंडिंग या फिर साइडवेज ही क्लोज कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए मैं क्या प्लान कर रहा था और यहाँ पर मेरे से एक गलती हुई जो भी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर हायर हाइज बने, यहाँ पर एक लो बना, तो ट्रेंड अंडरस्टैंडिंग से इस लेवल के नीचे मार्केट में एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं, मैं इतने अच्छे अप मूव के बाद ना नीचे के लिए हड़बड़ी नहीं करता हूँ। मैंने टेलीग्राम पे भी आपको पोस्ट डाला था कि नीचे के लिए हड़बड़ी मत दिखाइएगा, क्योंकि नीचे के मार्केट जो है अभी पॉजिटिव जोन में, जो रेंज है कल का डे हाई है उसके ऊपर ट्रेड करा, तो हम यहाँ सेलिंग की क्यों सोचें, हम दोबारा buying की सोचेंगे। तो यहाँ पर जो मैंने buying प्लान की, अब देखो यहाँ पर कुछ इस तरीके का ऐसा पैटर्न बन रहा था, तो ये एक कॉन्टिन्यूएशन पैटर्न होता है, इससे मार्केट ऊपर की तरफ जाता है। तो यहाँ पर जब इतनी बड़ी एक ग्रीन कैंडल बनती है, इसके बाद मैंने, मैंने इस जोन में buying को प्लान किया। ये मेरी एक गलती हो गई कि मैंने इस जोन पे buying में प्लान किया, और मैं इसका आपको कारण बताता हूँ जो मैं आपको बार बार एक्सप्लेन करता हूँ, आप उसको देखिए। आप इसको लो वन कह सकते हो, ये लो टू कह सकते हो, इसको लो थ्री कह सकते हो। तो यहाँ देखिए किस तरीके से लो वन लो टू हायर थे, पर ये लो थ्री वो नीचे की तरफ बन गया था। तो जनरली ऐसा होता है कि जब भी इस तरीके का मतलब इस तरीके का प्राइस एक्शन बनता है, तो ये वाला जो लेग है, जो लो थ्री वाला जो लेग है ना, इसमें ब्रेकआउट सक्सेसफुल होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है। देखिए ये एडवांस प्राइस एक्शन के कॉन्सेप्ट और ऐसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट मैं डिस्कस करते रहता हूँ। आप आई होप आप लोग को इससे हेल्प मिलती होगी, आप लोग ज़रूर कुछ ना कुछ सीखते होगे। तो इस टाइम ब्रेकआउट होने की प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है। तो देखिए उसी फ्लो में मार्केट ऊपर नहीं गया। मार्केट ने ब्रेकआउट कब दिखाया? मार्केट ने ब्रेकआउट तब दिखाया जब एक बार फिर से यहाँ पर हायर लो का फॉर्मेशन हुआ। यहाँ पर एल वन और एल टू में रिलेशन देखिए, एक हायर लो बना है, उसके बाद मार्केट में ब्रेकआउट आया। तो मैंने इस जगह पर अपनी पोजीशन बनाई थी, इस रेड कैंडल पे मैंने अपनी पोजीशन कट कर दी। ऑफकोर्स मेरी क्वांटिटी कम हो जाती है, आप लोगों को पता ही है। और फिर जब मार्केट यहाँ से जाने लगा तो मुझे, मुझे ये रियलाइज़ हो गया कि यहाँ पर मैंने हड़बड़ी में पोजीशन बना ली, अब इसको मुझे इसको लेके मैं नहीं बैठ सकता, तो मैंने एग्जिट किया। और फिर जब ये वाला सिनेरियो बना तो मुझे कॉन्फिडेंस आ गया कि चलो जो मेरी यहाँ गलती थी अब वो सही हो रही है। मैंने क्या गलती की थी मुझे रियलाइज़ हो गया उसी टाइम पे। तो फिर इस डोजी कैंडल के ऊपर मैंने पोजीशन बनाया था और फिर यहाँ कहीं के आसपास, मतलब डे हाई के ऊपर तक का टारगेट था, तो यहाँ कहीं के आसपास मैंने होल्ड किया। तो यहाँ पे मेरा इसका जो ये छोटा सा लॉस था वो भी रिकवर हो गया। उसके बाद देखिए मार्केट फिर ऊपर जाता है, फिर यहाँ पर आता है। मैंने बोला ना मैं सेल के लिए सोचता ही नहीं हूँ, तो यहाँ पर आप सोचो ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हो तो क्या मैं सेल के लिए सोचूंगा? नहीं सोचूंगा। अभी यहाँ पे देखो थोड़ा सिनेरियो गड़बड़ भी लग रहा था, पर इस जगह तो सिनेरियो पूरा स्ट्रांग लग रहा है, तो यहाँ पर सेलिंग तो इस लेवल के नीचे सोच ही नहीं, सोच ही नहीं सकते। और अगर देखा जाए मुझे सोचना होता तो मैं इस लेवल के नीचे सेल की प्लानिंग करता, पर यहाँ पर ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पे ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन हुआ, बहुत सारे लोगों ने सेल किया होगा, सारे यहाँ पर ट्रैप हुए होंगे क्योंकि उनको ट्रेंड की अंडरस्टैंडिंग नहीं है, उनको प्राइस एक्शन की अंडरस्टैंडिंग नहीं है। मार्केट ग्रीन कैंडल बनाया, जब इधर होल्ड कर रहा था, इसका ब्रेकआउट हो रहा था, तो मैंने फिर यहाँ पर एक छोटा सा ट्रेड लिया जो ज़्यादा दूर तो नहीं ले जा पाया, कुछ रेस्ट्रिक्शंस होते हैं ना कि कितना दिन, मतलब शायद ये एक दो कैंडल तक ही मैं होल्ड करके नॉर्मल में मैंने buying किया था, तो एक दो यहाँ तक कहीं लिया गया था, फिर मैंने एग्जिट कर दिया क्योंकि शायद ऐसा है कि साढ़े तीन बजे के आसपास डी के बहुत ज़्यादा होने लगता है, तो ज़्यादा देर तक होल्ड करके फ़ायदा नहीं होता है। तो इस ट्रेड में कुछ ज़्यादा खास मिला नहीं, मेन तो इसी में हो गया था सारा काम आज दिन का, बाकी तो यहाँ पर छोटे मोटे काम चल रहे थे। तो देखिए ये ज़रूरी होता है कि आप ये एनालाइज करो अपनी गलतियाँ क्या हो रही है। रियल मार्केट्स में भी अपनी मिस्टेक्स को अगर आप रियलाइज़ कर लोगे ना और फिर उसके बेसिस पे करेक्ट डिसीजन लेने लगोगे, तो ये जो मिस्टेक्स है वो फ्रूटफुल हो जाती है। मतलब सही हुआ आपसे वो गलती हो गई, आपने कुछ सीखा और आपने उसको लाइव मार्केट में ही सही कर लिया। पर इसके लिए क्या होना ज़रूरी है? इसके लिए आपका एक ऑब्जर्वेशन स्किल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब तक आप मार्केट में ऑब्जर्वेशन करने की आदत नहीं डालोगे ना, आप खाली बैठ के कॉल पुट कॉल पुट की सोच रहे हो, ये सेटअप बन जाए वो सेटअप बन जाए, यहाँ ब्रेकआउट आ जाएगा वहाँ ब्रेकआउट आ जाएगा, तो आप नहीं कर पाओगे। चार्ट को फील करना पड़ता है। चार्ट को फीलिंग करना मतलब आप अपने आप को ऑब्जर्व कर रहे हो, चार्ट को देख रहे हो, चार्ट में आप अपनी गलतियाँ, मतलब आप सपोर्ट रेजिस्टेंस सेटअप से उठकर जो भी चीज़ें आप करो ना, उसी को आप बोलो ये चार्ट फीलिंग है। मतलब बोलोगे सर चार्ट फील करना मतलब क्या होता है स्पेसिफिकली? तो देखो अगर मैं चार्ट फील करूँ तो मुझे क्या दिखेगा? मुझे ट्रेंड लाइन दिखेगी, मुझे सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखेगा।
अगर चार्ट को फील नहीं करूँ, चार्ट को देखूँ तो मुझे ये सारी चीज़ दिखेंगी, पर अगर मैं चार्ट को फील करूँ तो मुझे ये सारी चीज़ें दिखेंगी, मुझे पोजीशंस दिखेंगे, मुझे दिखेगा लोग कहाँ पर ट्रैप हो रहे हैं, वो सारी चीज़ें दिखनी स्टार्ट होंगी। तो ऐसा नहीं है कल से दिखने लगेंगे, आपको आदत तो डालनी भी पड़ेगी इन सारी चीज़ों की भी। traders मैं ये प्लान कर रहा हूँ अब कि मैं ये देखो, ये एंड ऑफ डे एनालिसिस है एक तरीके से, पोस्ट मार्केट रिपोर्ट कह लो, एंड ऑफ डे एनालिसिस कह लो, और एक होता है डेली प्रेडिक्शन जिसमें मैं कल के बारे में बताऊंगा। तो मैं ये सोच रहा हूँ कि डेली प्रेडिक्शन वाली सीरीज़ भी स्टार्ट कर ही देता हूँ, बहुत सारे लोग से डिमांड आ रही थी, तो कल से आई, मैं ऐसा भी सोच रहा हूँ, ठीक है, मैं कुछ कंफर्म नहीं कर सकता कि दो वीडियोस प्लान करते हैं। ये, ये जो ईओडी वाली वीडियो साढ़े तीन चार बजे के आसपास मैं पोस्ट कर दिया करूँगा और छः सात बजे के आसपास डेली प्रेडिक्शन वाली वीडियो हम डाल दिया करेंगे। और अगर आपको लगता है कि ये सारे ट्रेड्स कहाँ लिए, कैसे लिए, तो मैं मॉर्निंग ट्रेड का तो लगभग हर दिन ही स्क्रीनशॉट, जो ट्रेड बुक का स्क्रीनशॉट्स है वो मैं आपको भेज देता हूँ। और मैं यहाँ पर आपको डायरेक्ट अपना प्रॉफिट लॉस नहीं दिखाता हूँ क्योंकि उससे आपको कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है, ठीक है। मैं देखिए, देखिए आपको क्या हो सकता है, आपको मेरी नॉलेज पे ट्रस्ट करना है, मतलब आपको यही चेक करना है ना कि सच में मैं ट्रू हूँ कि नहीं, मैं कोई स्कैमिस्ट तो नहीं हूँ। तो आप मेरे नॉलेज को देख सकते हो, मेरा नॉलेज क्या कैसे पता चल सकता है, मेरा ट्रेड बुक देख के पता चल सकता है कि अच्छा चलो मैंने रियली वहाँ पर ट्रेड लिया है। अब उस ट्रेड बुक में मैं कितना भी मेरा प्रॉफिट लॉस हुआ, प्रॉफिट लॉस तो क्वांटिटी पे डिपेंड करता है। तो हो सकता है आज मैंने हज़ार, मतलब फॉर एग्जांपल आज जो मैं अभी, आज जो मैंने मॉर्निंग का ट्रेड लिया तो मैंने ग्यारह सौ क्वान्टिटी में लिया था, तो मैं ग्यारह सौ क्वान्टिटी लूँ या फिर दस हज़ार क्वान्टिटी लूँ या फिर सौ क्वान्टिटी लूँ, उससे कुछ फ़र्क पड़ता है नहीं पड़ता है ना। तो यही सोचकर जो अभी मेरी थिंकिंग है, इसलिए मैं आपको ऑर्डर बुक केवल शेयर करता हूँ, पी एन एल शेयर नहीं करता हूँ अभी फिलहाल। तो I hope आप सिचुएशन को समझ रहे होगे। तो फिर चले इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।